Hello learners, welcome to educational channel. आज हम लोग NTA UGC NET paper two education subject के अकॉर्डिंग फील्डर्स कंटीजेंसी मॉडल के बारे में पढ़ेंगे, जो यूनिट नाइन सेक्शन बी से रिलेटेड है, ठीक है। मगर फील्डर कंटीजेंसी मॉडल को पढ़ने से पहले हम लोग एक चीज़ देखेंगे। देखिए, ये जो फील्डर कंटीजेंसी मॉडल है, हर्ट्स एंड ब्लेंडर्स मॉडल है, ये दोनों मॉडल हमारी सिचुएशनल थ्योरी के अंतर्गत है, ठीक है। अगले वीडियो पर हम लोग मैनेजरियल ग्रिड एंड जो हमारी फ्लिकर्स मॉडल है, इस दोनों को स्टडी किए थे और वो दोनों बिहेवियरल थ्योरी के अंतर्गत था, राइट। अभी जो दो मॉडल पढ़ेंगे वो किसके अंतर्गत होगा? सिचुएशनल थ्योरी के अंतर्गत होगा, ठीक है। तो फर्स्ट आज इस वीडियो पर फील्डर्स कंटिजेंसी मॉडल को स्टडी करेंगे। फील्डर्स कंटिजेंसी मॉडल को हम एलपीसी कह सकते हैं, जिसको हम लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर भी कहते हैं। एलपीसी का फुल फॉर्म क्या है? लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर, ठीक है। अच्छा, अभी देखिए, ये जो हमारी फील्डर कंटिजेंसी मॉडल है, ठीक है, ये बेसिकली दो चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। पहला है लीडरशिप स्टाइल, दूसरा है सिचुएशनल वेरिएबल। सो देखिए यहाँ पर it depends on attaining a proper match between leadership style and situational variable. That means कि सिचुएशन के ऊपर बेस करके लीडरशिप स्टाइल को फिक्स्ड करना है, ठीक है। इसके लिए दो फैक्टर्स है, एक होती है लीडरशिप, दूसरा है सिचुएशनल। लीडरशिप स्टाइल पर क्या होगा कि यहाँ पर फील्डर्स के अकॉर्डिंग देखा गया कि फील्डर्स के अनुसार leadership style may be a task oriented और रिलेशनशिप ओरिएंटेड, ठीक है। तो लीडरशिप स्टाइल कैसा होगा? फील्डर के अनुसार टास्क ओरिएंटेड होगा और दूसरा रिलेशनशिप। टास्क ओरिएंटेड का मतलब क्या होती है लर्नर्स? जहाँ पर हम लोग सिर्फ और सिर्फ काम पर फोकस करते हैं, ठीक है। और रिलेशनशिप का मतलब क्या होती है? जब आप सिर्फ एम्प्लॉय एंड लीडर की जो रिलेशनशिप है उसके ऊपर फोकस कर रहे हो, ठीक है। कैसा रिलेशनशिप है? ऑटोक्रेटिक है, डेमोक्रेटिक है, ठीक है, फॉर्मल है, नॉन फॉर्मल है, कैसा रिलेशनशिप है, इसके ऊपर फोकस करते हो तब आप। अच्छा, अब देखो, Fielders feel that the leadership style of leader is fixed, मतलब एक लीडर को एक लीडरशिप स्टाइल को फिक्स्ड रखना होगा, ठीक है। अच्छा, in order to find out the leadership style of a leader, तो एक लीडर की कौन सी लीडरशिप स्टाइल है ये देखने के लिए लीस्ट प्रेफर्ड कोवर्कर, ठीक है, इसका मतलब क्या है? एलपीसी। ये एलपीसी क्वेश्चन ईयर को रेडी किया गया, ठीक है, और ये एलपीसी क्वेश्चन ईयर दिया गया हमारी फॉलोअर्स को, ठीक है, that means employ को, जो कि लीडर को स्केल वन टू एट से रैंकिंग ऑर्डर पर मार्क्स देंगे, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर अगर हाई एलपीसी हो गया तो वो हो जाएगी मोर रिलेशनशिप ओरिएंटेड, मतलब एक से आठ तक जो रैंक देंगे, अगर हाई रैंक आ गया, ठीक है, तो वो रिलेशनशिप ओरिएंटेड होगा, मतलब लीडर एंड आपकी फॉलोअर्स के बीच में एक अच्छा बॉन्ड है। अगर लो एलपीसी हुआ तो वो आ जाएगी टास्क ओरिएंटेड, that means वो सिर्फ और सिर्फ काम पर फोकस करता है। तो लीडरशिप स्टाइल पर बेसिकली क्या समझे लर्नर्स कि यहाँ पर एक टास्क ओरिएंटेशन होती है, दूसरा रिलेशनशिप ओरिएंटेशन होती है। तो एलपीसी फील्डर्स ने क्रिएट किया है, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म क्या है, least preferred coworker. Least preferred coworker क्या है, एक क्वेश्चनियर है। जैसे हम लोग क्वेश्चनियर्स को क्रिएट करते हैं ना रिसर्च के लिए, ठीक वैसे ही एक क्वेश्चनियर है जिसको हम एलपीसी कहते हैं। वो एलपीसी किसको दिया गया, फॉलोअर्स को। जैसे कि हम लोग स्टूडेंट्स को देते हैं या फिर सैंपल को देते हैं ना, वैसे ही यहाँ पर एलपीसी फॉलोअर्स that's mean आपकी एम्प्लॉय को दिया गया। अब वहाँ पर लीडर को वन से एट तक स्केल में रैंक किया जाएगा। अब अगर हाई एलपीसी ऑर्डर आई तो वो हो जाएगी आपकी रिलेशनशिप ओरिएंटेशन, अगर लो आई तो वो क्या हो जाएगी, टास्क ओरिएंटेशन। क्लियर है? अब चलिए नेक्स्ट सिचुएशनल वेरिएबल्स, क्योंकि दो वेरिएबल्स के ऊपर बेस्ड करके Fiedler's Contingency Model क्रिएट हुआ है। एक है लीडरशिप स्टाइल, दूसरा क्या है बताओ, सिचुएशनल वेरिएबल्स। पहला है लीडर मेंबर रिलेशनशिप, ठीक है। लीडर मेंबर रिलेशनशिप पर क्या होती है कि आप दोनों के बीच की एक जो संबंध है, जो रिलेशन है, उसको देख रहे हो, रिलेशन को देख रहे हो। और इस रिलेशन अच्छे भी हो सकती है, बुरा भी हो सकती है, क्योंकि रिलेशन कैसा है, ठीक है, what kind of relation between leader and member, ये क्वेश्चन में अराइज हो रही है ना, what kind of relation, good relation और बैड रिलेशन। अब गुड एंड बैड रिलेशन ये डिपेंड करेगा किसके ऊपर, ट्रस्ट के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट रिस्पेक्ट के ऊपर, कॉन्फिडेंस के ऊपर, इन तीन चार चीज़ों के ऊपर आपकी रिलेशनशिप गुड होगा या बैड होगा वो डिपेंडेंट रहेगा। जितना अच्छा ट्रस्ट करेंगे दोनों दोनों के ऊपर, मतलब लीडर एम्प्लॉय के ऊपर ट्रस्ट करेंगे, एम्प्लॉय लीडर के ऊपर ट्रस्ट करेंगे, दोनों ही दोनों को रिस्पेक्ट करेंगे, कॉन्फिडेंस होगा, ठीक है, तभी एक रिलेशनशिप अच्छी होती है। टास्क स्ट्रक्चर, ठीक है, काम करना है सभी को, ठीक है। अब वही काम कैसा होगा, स्ट्रक्चर फॉर्म में होगा या नॉन स्ट्रक्चर फॉर्म में होगा।
स्ट्रक्चर फॉर्म का मतलब एज ए लीडर आप फॉलोअर्स को बता रहे हो कि उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, उनकी रोल्स क्या है, अथॉरिटीज के बारे में, टास्क अथॉरिटीज के बारे में क्लियरली आप क्या कर रहे हो, हर एक चीज डिफाइन कर रहे हो। दैट मीन्स जो स्ट्रक् मतलब आपकी काम होगा, जो टास्क होगा वो स्ट्रक्चर फॉर्म में होगा। अगर आप क्लियरली नहीं बताओगे एम्बिगियस हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, नॉन रूटीन रहेगा हर एक काम, तो वो नॉन स्ट्रक्चर में आ जाएगा। नेक्स्ट क्या है, पोजीशन पावर। तो एक लीडर की जो पोजीशन है वो कितना पावरफुल है, वो स्ट्रांग है या वीक है, ठीक है, पावर स्ट्रांग है या वीक है, इसको हम देखेंगे, ठीक है। अब इसको देखने के लिए यहाँ पर लीडर की कुछ एक्टिविटी होना चाहिए, जैसे कि वो वर्क असाइन कर सकेंगे, वो रिकमेंडेशन प्रोवाइड कर सकेंगे, प्रमोशन दे सकेंगे, ठीक है, डिमोशन भी कर सकेंगे, अवार्ड भी देंगे, रिवॉर्ड भी देंगे और पनिशमेंट भी देंगे, ठीक है। ये एक्टिविटी, ये सारी अगर चीज़ करेंगे एक लीडर तो उसकी पावर स्ट्रांग होगा, नहीं तो वीक होगा। अभी तक जितना भी स्टडी किए सिचुएशनल वेरिएबल्स के बारे में, उन सारी चीज़ों को हम लोग डायग्राम के थ्रू समझेंगे, ठीक है। रिलेशनशिप, लीडर एंड फॉलोअर्स के रिलेशनशिप कैसा होगा, गुड और बैड, ये डिपेंड करेगा हमारी ट्रस्ट, रिस्पेक्ट एंड कॉन्फिडेंस के लिए। टास्क ओरिएंटेशन, जहाँ पर एक स्ट्रक्चर और दूसरा नॉन स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर अच्छी चीज़ होती है जहाँ पर आप क्लियर वे में डिफाइन कर रहे हो, जहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, रोल्स, टास्क अथॉरिटी, ये सारी चीज़ आएगा। और नॉन स्ट्रक्चर में कोई भी चीज़ क्लियर नहीं, एम्बिग्यूअस नेचर है, ठीक है। पोजीशन, पोजीशन किसका पोजीशन, लीडर का पोजीशन, वो स्ट्रांग भी हो सकती है, वो वीक भी हो सकती है, ठीक है। स्ट्रांग तभी होगा जब आप वर्क प्रोवाइड करोगे, रिकमेंडेशन देंगे, प्रमोशन, डिमोशन, रिवॉर्ड, अवार्ड और पनिशमेंट दे सकेंगे, तभी आपकी जो पोजीशन है वो स्ट्रांग होगा या फिर पावरफुल होगा। क्लियर? तो लर्नर्स देखिए, यहीं पर हमारी Fiedler's Contingency Model खत्म होती है। अगर लेसन अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Always share knowledge and be happy. Thank you for listening me. Bye bye.